मुंबई की भायखला महिला जेल में बंद, अमराबती से निर्दलिय सांसर नवनीत राणा और तलोजा जेल में बंद, उनकी विधायक पती रवी राणा की जमानत अरजी पर सोंबार तक के लिए फैसला सुरक्षित कर लिया गया है। पक्ष ने इसे जानबूच कर सरकार ग्राने की साजिस करार हुए जमानत का बिरूद किया है। आज पुलिस के इस तरक पर राणा दंपती को अपना बचाव करना है। दोनों को राजद्रोगों के आरोप में गरफतार किया गया है। इसके लाबा एक अन FIR में उनके खिलाब सरकारी काम में वाधा पहुचाने और पुलिस कर्मियों से बदसलुकी का आरोप है। इससे पहले दूसरी FIR को रद करने की याचिका पहले ही मॉंबे हाई कोट से खारिज हो चुकी है। वही मॉंबई पुलिस की मांग और आधारत में जादा पेंडिंग केस होने की कारण जमान तरजी पर सुनवाई पहले 29 अपरेल तक के लिए टाल दी गई थी। राणा दंपती ने मातोश्री के बाहर हनुमान 40 पढ़ने का एलान किया था जिसके बाद शिवशेना प्रमुक के घर के बाहर हजारों सिवशेन एक जमा हो गए थे। मुमई पुलिस ने इस कानून विवस्था के इस्थि के लिए राणा दंपती को ही जिम्मेदार बताया और अरेश्ट किया था। शिवशेना प्रबक्ता संजर राउत लगातार दोनों पर निशाना साथ रहे हैं और उन्हें पीजीपी का एजेंट बता रही है। भायकला महिला जेल में बंद सांसार नवनीत राणा ने गुरुवार को एक और याचका दायर कर घर का खाना दिये जाने की इजाज़त मागी है। दोनों याचकाओं पर आज सुनवाई होगी। आज अगर राणा दमपति को जमायत मिलती है तो वे बिहार आ सकते हैं। बंबे हाई कोट के आदेश के बाद उनके खिलाब दर्ज दूसरी FIR में ग्रफतारी से 12 घंटे पहले मंबई पुलिस को उन्हें एक नोटिस देना होगा।